मुम्ब्रा शहर में आज जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौके पर यस we can foundation की तरफ से गरीब परिवारों को गिफ्ट के तौर पर मिठाइयाँ और उन्हें कुछ सामान दिए गए हैं, जबकि छोटे छोटे बच्चों को चॉकलेट और बिस्किट इस मौके पर बांटा गया है। मुम्ब्रा के गांव देवी इलाके से सुबह के वक्त मदरसे से बच्चों का जुलूस निकाला गया था और इन बच्चों को महेंद्र नाइक की तरफ से छोटे छोटे उपहार भी दिए गए। आपको बता दें कि आज जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौके पर मुम्ब्रा बाईपास से सटकर अंबेडकर पाड़ा में तमाम गरीब परिवार लोगों को उपहार दिया गया है। यहाँ बड़ी संख्या में गरीब परिवार रहते हैं। बताया गया कि करीब 100 परिवारों को पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश पर बच्चों को मिठाइयाँ बिस्किट बांटकर चेहरे पर मुस्कान लाई गई, तो वहीं बड़ों को छोटे छोटे गिफ्ट भी दिए गए। इसी तरह से मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों ने जुलूस निकाला था। इस जुलूस में शामिल हुए तमाम बच्चों को महेंद्र नाइक की तरफ से कई छोटे छोटे उपहार और मिठाइयाँ भी दी गई। यस we can foundation की तरफ से बताया गया कि हर साल इस तरह ईद मिलादुन्नबी के मौके पर गरीब परिवार के चेहरे पर मुस्कान लाने की कोशिश की जाती है।
रमीज भाई, ईद मिलादुन्नबी के मौके पर आपने यहाँ की बस्तियों में आके कुछ चीजें बांटे, पूरे मामले को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम साथियों का शुक्रिया कि आप इस इवेंट को कवर करने के लिए आए। ये हमारा प्रोग्राम हर साल होता है, जब हम गरीब बस्तियों में जाकर मुस्लिम गैर मुस्लिमों तक हम अमन का, भाईचारे का और हुजूर की शान का मैसेज यहाँ तक देते हैं, जिससे उनका दिल रहम हो और दीन की बात और सोसाइटी की बात, सही रहने का तरीका, ये सब लोगों तक पहुँचे। ये हमेशा हर साल हमारी कोशिश रहती है। इस बार भी हमने तकरीबन 100 घरों में गिफ्ट का बॉक्स दिया है और अभी और मजीद देने की कोशिश जारी है।
कौन कौन से ये इलाके का नाम क्या है जिस इलाके में आके?
ये अम्बेडकर पाड़ा है और इसमें पहाड़ पर रहने वाली आदिवासी पॉपुलेशन है। ये इतने मजबूर है बेचारे कि इनको डेली बेसिक नीड्स का सामान तक भी इनके पास नहीं है। घर में इनके पास चूल्हे नहीं है, खाने को राशन नहीं है, पीने का पानी का जो मसला है कि एक बोरिंग है और वो बेचते हैं, लोगों को पीने का पानी मैसर नहीं है। यस we can इंशाअल्लाह जो है बोरिंग का प्लान करेगी, इंशाअल्लाह मशवरे में लाएगी कि यहाँ पर एक बोरिंग दिया जा सके। बच्चों को पहनने के कपड़े नहीं है। आप तमाम साथियों ने देखा होगा कि बच्चे बिना कपड़े के वहाँ पे मौजूद हैं। देखकर अफसोस होता है कि इतनी बड़ी फसी आबादी के बीच में कुछ हमारे भाई ऐसे भी रह रहे हैं जिनके पास बेसिक नीड्स के लिए कपड़े, चूल्हा और ये सारे साजो सामान नहीं है।
क्या क्या चीजें बांटे गए?
अभी आज हमने किचन की ज़रूरत में आने वाला जो हमारा एयर टाइट बॉक्स रहता है, ये चीज़ें बांटें। बच्चों के लिए हमने चॉकलेट, बिस्किट, चिप्स और फ्रूटी वगैरह ये सब खाने पीने की चीज़ों का इंतज़ाम किया था। अल्हम्दुलिल्लाह।
आपकी तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि बच्चों के लिए चप्पल और कपड़े का भी जल्दी।
इंशाअल्लाह हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द इंशाअल्लाह बच्चों के और बड़ों के भी जो चप्पलों का इंतज़ाम है वो किया जाए, पानी का इंतज़ाम है वो किया जाए। Yes we can इस पर यहाँ से जाने के बाद जो रिव्यू मीटिंग होगी उस पर इंशाअल्लाह इस पर बात होगी।